तैसील मोड लाडवा से पुलिस ने केड़ी दबदलान निवासी आरोपी को एक किलो पांसो पचास ग्राम चुरा पोस्त सहीत गिरफतार कर भेजा जेल जिला पुलिस ने नशीला पदार्थ रखने के आरोपी को गिरफतार किया है थाना लाडवा पुलिस के टेम ने नशीला पदार्थ रखने के आरोप में मुकेश कुमार पुत्र पाला रामवासी खेडी दब्दलान थाना लाडवा जिला कुरुक्षेत्र को गिरफतार कर उसके कबजे से 1 किलो 550 ग्राम चुरा पोस्ट बरामत करने में सफलता हासिल की है जानकारी देते हुए जिला पुलिस प्रवक्ता नरेश कुमार सागवाल ने बताये कि 4 सितंबर 2023 को थाना लाडवा के उपनिरिक्षिक प्रदीप कुमार, उपनिरिक्षिक अशोक कुमार, मुखे सिपाही प्रवेश कुमार, सिपाही अरुन कुमार वे स्पयो विक्रम सिं वगारी ड्राइवर विकास कुमार की टीम अपराध की तलाश में बाबैंचोक लाडवा पर मुझूद थी पोलिस टीम को सूचना मिले कि मुकेश कुमार चुरा पोस्त बेचने का काम करता है आज भी अपने घर से चुरा पोस्त बेचने के लिए मोटर साइकल पर तहसील मोड लाडवा की तरफ आएगा यदि तहसील मोड लाडवा पर नाकाबंदी की जाए तो वह काबू आ सकता है पोलिस टीम ने तहसिल मोड लाडवा पहुँचकर नाका बंदी शुरू कर दी मौके पर राज पत्रीत अधिकारी श्री बलकार शिंग नायब तहसिलदार लाडवा को भी बुलाय गया थोड़ी देर बाद मोटर सैकल पर एक व्यक्ती तहसिल मोड लाडवा की तरफ से आता हुआ पुलिस को दिखाई दिया जिसको इशारा करके जब पुलिस ने रुकवाया और उसका नाम पता पूछा तो उसने नाम पता पूछने पर अपना नाम पता मुकेश कुमार पुत्र पाला रामवासी गाओं खेडी दबदलान जिला को रुकशेत्र बतलाया राजपत्री दाधिकारी के सामने मुकेश कुमार वे मोटर सैकल की तलाशी लेने पर उसके कबजे से चुरा पोस्त बरामध हुआ जिसका वजन करने पर चुरा पोस्त का वजन एक किलो पांसो पचास ग्राम हुआ आरोपी मुकेश कुमार पुत्र पाला रामवासी गाओं खेडी दब्दलान थाना लाडवा जिला को रुक्षेतर के खिलाव नशीला पदार्त अधिनियम के तहत मामला दर्ज करूप निर्ख्षिक वीने कुमार की टीम ने आरोपी मुकेश कुमार को मामले में गिरफतार कर लिया आरोपी को अदालत में पेश किया गया और अदालत के आदे से जुला कारगार भीज दिया गया है